ओनली सेवन डेज। दूसरे वीक आप अगले सात दिन कीजिए, ठीक है, लग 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 के सात दिन, और फिर सात दिन कीजिए। पर अगर मान लीजिए ये वीक हुआ, ये वीक नहीं हुआ, ये वीक हुआ, तो कोई बात नहीं, फिर से एक कंटिन्यूटी कोशिश कीजिए करने का। अगर अब मान लीजिए कि आपका क्या हुआ कि आपका हो गया सपोज सात दिन हुआ, दूसरे सात दिन हुआ, तीसरे सात दिन हुआ, तो अब आगे एक दिन भी अगर हो गया ना, मतलब एक दिन भी ये चीज़ कर लिए, तो आपको और रोकने वाला कोई नहीं होगा। आप आराम से अपना काम कर पाएँगे, मतलब नया आदत आ, को आप डाल पाएँगे आराम से, बहुत सहजता से। क्यों, कैसे? क्योंकि ये seven into three twenty one हो गया। अब तो सुने ही होंगे ट्वेंटी वन डे चैलेंज। तो अगर ये अगर लगातार साथ साथ हो जाता है और साथ हो जाता है और उससे अगर एक दिन भी आगे हो जाता है तो और चांसेस ज़ीरो परसेंट होते हैं आपको कोई ब्रेक कर पाएगा। तो ये नया आदत हमें डालना चाहिए हमेशा, एक नया आदत। क्यों? क्योंकि हम बदलते हैं, हम हमारा दुनिया बदलता है, हम एज में चले जाते हैं। एक एक दिन जाना मतलब if you go just one day, if you go just one day far, then you go more and more far. When you reach to the year of 100 years, you will realize that ये मैंने क्या किया अपने जीवन के साथ। इसलिए वहाँ से पहुँचने से पहले अब खुद को आप संभाल लीजिए और खुद अपने आप संभल जाइए। ठीक है, आप हमेशा छोटे बच्चे आप थे, पर अब और नादानी ना कीजिए। If you have a challenging, मतलब एक होना चाहिए, एक डिजायर से बढ़ के होना चाहिए। ठीक है, एक मतलब करूँगा करूँगा होना चाहिए। नेवर, मैंने बोला है नेवर गिव अप, बस यही चाहिए। नेवर, कभी नहीं, ना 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 कोई, I don't want to hear excuses, I don't want to hear excuses, you have to.
बस तीन दिन कर दीजिए, पहले तीन दिन कीजिए कीजिए, फिर चार दिन कर दीजिए। अब ये हो गया सात दिन। बस, ठीक है, गुड। चलो शांति से सोना, बाय, थैंक यू.